कैसे हो आप से अब उमीद करती हूँ आप सब लोग सेफ होंगे अच्छे होंगे अभी मैं कॉलेज में हूँ और मेरा क्लास अभी लंच हुआ है दो क्लास हो गया है वस दो क्लास बाकी है फीड हाई बजीकरी में आज निकलूंगी मैं और आज मैं बहुत ही जादा खोस लाइक मतलब मैं बता दू मेरा फोन आया जो कि मैं बहुत टाइम से सोच रहे थी और उसके लिए बहुत ही जादा मैं मेहनत भी की हूँ तो जब मेरा हजबन के फोन पर मैसेज आया कि फोन आगया है तो लेकर आया ब्लूडार से ओभी फिर मुझे बोले कि नहीं तुम पह अब तक मैं अपना क्लास कर लेती हूँ तो फिर मैं मेरे लंच हो गया दो घंटे के पाल फिर मैं जाओंगी फिर मैं दिखाओंगे आपको अच्छे से आज मैं बहुत ही जादा खूस हो सही मैं यह देखो मेरी फ्रेंड है आप कि वाइट वाला अच्छा लग रहा है यह बड़ा लग रहा है हाँ यह बड़ा लग रहा है मतलब और सारे सूज क्या पेच्छा यह बड़ा लग रहा है अच्छा है नहीं तो गाइस पती देव अभी अपने लिए नया सूज लाए है और यह मुझे पहन के दिखा रहे थे कि कैसा लग रहा था तो फाइनली बहुत अच्छा लग रहा था उसके बाद अब चलते हैं तर्व को थोड़ा सा इसको एपल खिलाते हैं यह एपल नमक के साथ खाता है और अपना अपना एरोप्लै निकाल तो दिया है हेलिकॉप्टर जो भी है खिलाना से खेल रहा है और इसको मैं थोड़ा से खिला हूंगी फ्रूट्स दिन में खिला देती हूं थोड़ा बहुत इसको गाइस तो अभी मैं निकल गई हूं क्लास के लिए और यह बारिश कितनी तेज हो रही है मतलब बहुत जादा तो गाइस अभी ना बहुत तेज बारिश होने लेगी एंड यह पूल का मैं आपको वीडियो दिखा रही हूं गंगाजी है यहां कतो ना जा रहा है कुछ अलग है एंड बहुत ही जादा हम लोगों को ठंड लग रही थी सोची भी नहीं थी तनी ठंड लग रही है हम पढ़ा को बच्चे आ गए हैं पढ़ाई करने हैं तो देखते हैं ओ एम जी घर आ गई हो साम का खाना बन रहा है तो यहां पर बन रहा है आज कटहल की सब्जी और मैं क्लास करके घर आ गई थी मैं जादा कुछ सूट नहीं कर पाती हूं कभी-कभी ऐसा लगता है चलो क प्रवाइब करना और पता है कभी-कभी मेरे में स्पेस प्रॉब्लम हो जाती है फोन का स्पेस ही फूल रहता है उस वज़ह से भी मैं सूट नहीं कर पाती हूं जादा कुछ फिर मैं घर आई तो यहां पर आप भाभी बना रही है कटल की सबजी और मैं बना रही हूं जहां सब जादा को सितना नगी तरफ करें लेकिन इसके पीछे बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्क होता है मेरा बहुत ही मैनत से ये सारे वीडियो मैं कैप्चर करती हूं बनाती हूं फिर इडिट करती हूं फिर डालती हूं ऐसा नहीं कि सिर्फ मैं ही मैनत करती हूं जितने सारे लोग वीडियो बनाते हैं उतने लोग किजिए इंस्टा इडिये ब्यूटी चंद अंतिवारी तो यहां भी ग्रेवी मसाला जो भी सारी चीज़े हो सब फ्राई हो रहा है प्यास टमाटर और इसके बाद इसमें कटल डाल के फिर अपना लाश्ट में थोड़ा सा उबाल के और धर्यापता डाल कैसे सब जीवन नहीं है तो फीर मैं सुछे चलो इसको कंटीनिव करते हुँ और वकर भी देती हूं ऐसा नहीं यह दो तीन दिन पर आहीं जाता है आच्छा खासा मेरा ब्लोग बाकी आप लोग करूँगी कि मेरा अच्छा खासा भी उत्जाई और जो मैं काम कर रही हूं उसमें आगे टो बहुत उच्छा लगा फैमली को बहुत अच्छा लगा चलो कुछ ना कुछ तो मैं computer रहे हूं बागी मेरि कटल की सबस्केट हो क्या कर रहे हो तुम लोग कर रहे हैं ब्लॉग शूट अथर्व हां तो मेरा निव फोन आ गया है और मेरा निव फोन मैं बाद में दिखाऊंगे तुम तो देख लिए तोम बढ़什麼 डून रहे बहुत गंदा बच्चा है कि थे अ रही का नगाने ह। तुममा जाए है मैं मेरे लिए है नीटरस खरीड दोगे आइफोन दोगी त slowed Me को नहीं मिलेगा अभी हम दोने लिगों की पढ़ाई हो रही है ये इस अधर 실क कर रही है अपना पढ़ाई कर रहे है और मैं अपना पढ़ाई कर रहे हूँ और अधर्व अपना पढ़ाई कर रहा है ना विटा तो अधर्व इदम कर रहा है और मैं भी अपना यह सब बढ़ाई कर रही हूं यहां ओंप लिख सब्सक्राइब कहिते लीएं 0ience मेरा गर्टाइं तो उसके लिए तो भी Sydney मिलता है लेकिन जीतना की बूरा लान् Mem consiste तो यहाँ पर पतिदेव अपना निव कुर्था खरीद के लाये थे खोली के लिए तो वह दिखा रहे थे यह online मंगवाये हैं मिंद्रा से मंगवाये हैं होली के लिए तो यह अभी देखेंगे कैसा आया है अच्छा है गी फिटिंग वगेरा सब कु सही है कि नहीं तो अभी रात के बस गया है साड़े बारह और मेरा खाना पीना भी हो गया है और जो अभी तक शर्प्राइज था और मैं आपको बता दे रही हूं मेरा आइफोल फोर्टीन प्रो खरदा गया है जी हाँ तो कली खरदा गया था लेकिन कल मैं कल का ब्लॉग शूट नहीं कर पा बस इसको दी थी इसलिए मैं नहीं वीडियो शूट कर रही थी तो फाइनली मैं आपको दिखा दे हूं एक मिनिट अभी मैं आपको दिखा रही हूं अपना निव फोन जो की है आइफोन फोर्टीन प्रो एंड वन टेराबाइट इसमें जो स्टोरेज है वन टीवी मतलब क काफी ज्यादा स्पेस है सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती थी मुझे इस वज़ा से मैं इतना ज्यादा फोन ली जोकि मुझे बहुत ज्यादा कोश्टली पड़ा मेंगा भी पड़ा लेकिन चलू ठीक है फिर मुझे जरूइत थी तो इसलिए मैं ली अब आप लो सोच र करती हूं सब आइफोन में करती हूं लेकिन ओ थर्टीन है और मुझे थोड़ी सी क्वालिटी और भी अच्छी चाहिए थी रिल्स के लिए तो उसके लिए भी मुझे रहना था एक और प्लेस पॉइंट एक और चीज था ना कि इसमें जो मैं सैमसंग यूज करती हूं इसमें वन टेराबाइट एक आया गई जो इस फोन का स्टोरेज है ना वह है वन टेराबाइट मतलब समझ रहे हो कितना जादा स्पेस है और मुझे परस्नली स्पेस के लिए ही फोन लेना था तो इसलिए मैं यह वाला फोन ली और बहुत सारे लोग मुझे पता है इसका पता चल जाएगा आपको और मैं आपको दिखाती हूं कुछ चीजे जो कि मतलब मैं बहुत टाइम से सोच रही थी कि मुझे फोन लेना है लेना है लेकिन किसी ना किसी कारण से तल जा रहा था आज लेंगे कर लेंगे कुछ इस तरीके से लेकिन मैं फाइनली फुद की कमा इसे यह वाला आइफोन खरीदी हूं बहुत सारे लोगों को बिलीव नहीं होता है बहुत सारे लोग बोलते हैं वीडियो बना के टाइम पास होता है या फिर मतलब बहुत सारी चीजे कभी कभी मैसेज आती है लेकिन मैं उन लोगों के लिए बोलना चाहते हूं कैसा कुछ नहीं है घर बैठके भी अराम से हम लोग वर्फरम होम कर सकते हैं जॉब कर सकते हैं वीडियो बना सकते हैं और अपने खुद के दम पर कुछ खरीद भी सकते हैं तो फाइनली यह सबसे आज तक है सबसे महेंगा ऐसे मैं बहुत सारे ज्वैलरी भी बनवाई हूं जो कि मैं हम साइटेड हूं कि साइध वीडियो में दिख नहीं रहा होगा लेकिन मैं बहुत ज्यादा खुर्स हूं और फाइनली आइफोन 14 प्रो मेरे पास से अब आगे से जो भी सारे आपको रील्स फोटो दिखने के लिए और इसी फोन का मिलेगा तो ब्लोग शूट के लिए मैंने अपना यह वाला फोन रखा है जो कि सैंसंग का है एस टेन प्लस यह भी बहुत ही महेंगा और अच्छा फोन है तो इससे में ब्लोग शूट करूंगी और आइफोन से मैं रेल्स और फोटो शूट करूंगी ठीक है तो पस मैं सची चलो आप लोग शान सेयर कर देती हूं अ कुछ लोग फोन की प्राइज पूछ रहे थे तो मैं यहां पर साइड में स्कीन सोट लगा दी हूं जो कि आप देख सकते हो और उसके बाद अभी एक और मेरे पती देव का निव ड्रेस आगया है होली के लिए सारे ड्रेस ऑनलाइन मंगाए हैं इनको मतलब कपड़ा चेक हासिल हो रहा है कोई दुसरा आएगा भी कनफॉर्म नहीं अथर्व का भी ड्रेस बन रहा है पती देव का भी आ गया है ओली की सौपिंग हो गई है लग बहुत अच्छा लग रहा है मेरी टेंशन कम होई नहीं तो मैं हमेशा मैं हमेशा इंतजार करती थी कभी स्कूल से आ फाइनली मेरे खुद का आइफोन 14 प्रो हो गया थैंक यू तो आप देख सकते हो इस पर वन टेराबाइट है जो कि मैं आपको प्रूफ के साथ दिखा दे रही हूं अभी रात को टाइम हो गया है मतलब रात तो होई गया था कबसे अभी पता ही क्या टाइम हो रहा है और ह अब हम जा रहे हैं ठीक है तब तक मिलते करने ब्लॉग में आपको यह ब्लॉग अच्छा लगा होगा तो प्लीज लाइक किजिएगा अपनी फैमली और फ्रेंड के साथ सेर किजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा मिलते हैं नेक